Good morning to all of you. YCT के इस चैनल पे आपका स्वागत है। आज इंग्लिश की क्लास पहले ली जाएगी, उसके बाद सर पढ़ाएंगे आपको मैथ्स, साइंस पढ़ाएंगे और जीएस वगैरह पढ़ाएंगे। तो देखते हैं, क्लास शुरू करते हैं। क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है कि in the following questions the sentence given with blank to be filled in with an appropriate word, select the correct alternative out of the four and indicate it by selecting the appropriate option. ये क्लोज टेस्ट का क्वेश्चन है। क्लोज टेस्ट में हम देखेंगे यहाँ पे कि पूरा पैसेज पढ़ लेते हैं। द डैश, यहाँ पे रिक्त स्थान पे भरना है पहला वाला, of lectures could be enhanced by introducing the lecture with a brief review of the work. Two, it should also be वही तो मुझे लग रहा है यहाँ पे, आ, हाँ देखिए यहाँ पे the dash of lectures could be enhanced by introducing the lecture with a brief review of the work. It should also be indicated how the day's lecture dash into the course pattern. A lecture should be presented in one unbroken discourse unless exceptionally interesting. A long lecture strains the dash of concentration, listening, causing intermittent wandering of attention and loss of continuity in thought. यहाँ पे आपको कह रहा है कि वर्क के बारे में बताया जा रहा है, थोड़ा सा यहाँ समझाया जा रहा है कि the dash of lectures could be enhanced by introducing the lecture. मैं यहाँ पे भरना है कि जो लेक्चर का डैश यहाँ पे फिल करना है, कुड बी इनहेंस्ड, इसको बढ़ाया जा सकता है इंट्रोड्यूसिंग द लेक्चर, लेक्चर को का इंट्रोड्यूस करते हुए, लेक्चर को बताते हुए। तो यहाँ पे लेक्चर्स के बारे में हो रही है, तो यहाँ पे हमें प्रभावशाली शब्द जो यूज में आ रहा है यहाँ पे कि लेक्चर्स की इफेक्टिवनेस, लेक्चर्स की जो इफेक्टिवनेस है, मतलब उसकी प्रभावशालिता को हम बढ़ा सकते हैं लेक्चर को इंट्रोड्यूस करके। तो यहाँ जो सही आंसर होगा, यहाँ पर रिक्त स्थान पे जो आएगा, खाली स्थान पे, वो आएगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। With a brief review of the work it should also be indicated. अब यहाँ पे हमको भरना था पैसेज में अगर देखें तो।
उसी पैसेज से ही आपको पढ़ के बताना है कि with brief review of the work, यहाँ पे जो रिक्त स्थान पे आना चाहिए वो आना चाहिए preceding, it should also be indicated. तो यहाँ प्रीसीडिंग सही होगा, तो सही आंसर हो जाएगा प्रीसीडिंग, ये ज़्यादा उपयुक्त है। Next question, how the day's lecture dash into the course pattern. जो लेक्चर्स हैं वो कैसे मतलब पैटर्न, कोर्स पैटर्न को कैसे फॉलो करते हैं, तो यहाँ पे जो स-, अ, सही होगा ऑप्शन वो होगा fits. How the day's lectures fits into the course of action, मतलब कैसे जो दिन का लेक्चर है वो कोर्स के पैटर्न में कैसे व्यवस्थित होता है, फिट कैसे होता है। Next question, lecture dash fill करना है प्रेजेंटेड इन अनब्रोकन डिस्कोर्स। तो कभी-कभी क्या होता है कि जो लेक्चर होते हैं उनको प्रेजेंट करते हैं हम लोग इन वन अनब्रोकन डिस्कोर्स, मतलब कि बिना टूटे हुए एक सही, एक लगातार क्रम में हम उनको करते हैं, लेकिन ये कभी-कभी ऐसा होता है तो सेल्डम यूज किया जाएगा। यहाँ पे जो सही ऑप्शन होगा वो होगा सेल्डम, यानी कि डी ऑप्शन हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A long lecture strains the dash of a concentrated listening, causing intermittent wandering of attention and loss of continuity in thought. यहाँ पे हमको भरना है, यहाँ पे फिर, अ, फिल इन द ब्लैंक करना है कि a long lecture strains the dash of concentration listening. Authority शब्द यूज नहीं होगा यहाँ पे, कंफर्टेबिलिटी ये भी यहाँ पे उपयुक्त नहीं है, रिजनेबिलिटी इसका भी उपयुक्त यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे जो डैश सही आएगा कंसंट्रेटेड लिसनिंग की कैपेसिटी को दर्शाता है। तो यहाँ पे जो आएगा वो बी ऑप्शन आएगा कि long lecture strains, uh, the capacity of concentrated listening, तो यहाँ पे कैपेसिटी सही होगा, बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In the following question some part of the sentence may have errors, find out which part of the sentence has an error and select the appropriate option. अभी आपको यहाँ पे एरर पता करना है कि किस भाग में एरर है। क्वेश्चन में कह रहा है कि Chilka is the largest brackish water lagoon in Asia. जो चिल्का है वो एशिया का, अ, सब, सबसे बड़ा खारे पानी का झील है। तो यहाँ पे इज के बाद यहाँ पे लार्जेस्ट जो है सुपरलेटिव डिग्री है और इसके पहले द लगना चाहिए, तो सही है। यहाँ पे ब्रैकिश वाटर ये भी सही है, इसका मतलब इसमें कोई एरर नहीं है, तो इसका सही ऑप्शन होगा डी ऑप्शन, नो एरर, सारे, अ, सही हैं। Next question, the climb upside the mountains was not easy. The climb upside the mountains was not easy. यहाँ पे इसका जो एरर है वो फर्स्ट पार्ट में है। क्लाइंब का मतलब होता है ऊपर की ओर चढ़ना, ऊपर की ओर चढ़ना। तो यहाँ पे जो अप साइड का प्रयोग किया गया है ये सुपरफ्लुअस है, मतलब अनावश्यक है।
ये प्रयोग नहीं होना चाहिए। यहाँ पे ज़्यादा सुटेबल होगा कि टू आए, the climb to the mountains, the climb to the mountains. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, राइट ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन, पहले भाग में एरर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In the following questions the sentence given with blank to be filled in with an appropriate word, select the correct alternative out of the four and indicate it by selecting the appropriate option. यहाँ पे फिल करना है हमको, सही ऑप्शन फिल करना है। यहाँ पे अगर हम बात करें क्वेश्चन की तो यहाँ पे rituals play into the dash understandings of a society. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा रिचुअल्स मतलब होते हैं जो रीति रिवाज हैं वो अदा करते हैं, प्ले करते हैं। टैसिट का मतलब होता है समझ होता है, टैसिट का मतलब होता है समझ। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन इसका होगा, यहाँ पे रिक्त स्थान पे वो आएगा टैसिट, और टैसिट ही यहाँ पे सुटेबल है। Rituals play into the tacit understandings of a society, मतलब सोसाइटी के समझ को ये बताते हैं रिचुअल्स यानी रीति रिवाज। Next question, repetition bred a sense of dash with the characters. Characters को यहाँ पे repetition bred a sense of, यहाँ पे हमें भरना है सही ऑप्शन क्या आएगा, तो यहाँ पे नाउन का प्रयोग किया जाएगा, ऑफ के बाद नाउन आना चाहिए, तो नाउन यहाँ पे आ रहा है फेमिलियरिटी। इसका जो सही आंसर होगा राइट आंसर फेमिलियरिटी यानी परिचय बताता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो ए ऑप्शन है फेमिलियरिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In the following questions out of the four alternatives select the word similar in meaning to the word given. यहाँ पे हमें सिनोनिम बताना है, यहाँ पे पर्यायवाची बताना है। तो जो इंसेंस्ड का मतलब होता है, इंसेंस्ड का मतलब होता है क्रोधित हो जाना या क्रुद्ध। इंसेंस का जो मतलब होता है वो होता है क्रोधित हो जाना या क्रुद्ध। तो और बाकी ऑप्शंस की अगर बात कर लें तो इसमें एग्जैस्परेटेड, एग्जैस्परेटेड की बात करें तो ये है, ये भी होता है क्रुद्ध, क्रोधित हो जाना, तो इसका जो सिनोनिम है वो बी ऑप्शन है। एक्सटैटिक का मतलब होता है शानदार, बहुत ज़्यादा खुश रहना। और ब्लिद, ब्लिद का मतलब होता है प्रसन्न होना, प्रसन्नचित। और इलेटेड का मतलब है, इलेटेड का जो मतलब है वो है उत्साहित, इलेटेड का मतलब है उत्साहित। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एग्जैस्परेटेड यानी कि क्रुद्ध, यानी कि सिनोनिम इसका हो जाएगा एग्जैस्परेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ट्रांसेंड, ट्रांसेंड का मतलब होता है कि आगे की ओर बढ़ना, आगे बढ़ना। अगर ऑप्शंस की बात करें तो एक्लिप्स, एक्लिप्स का मतलब भी यही होता है आगे बढ़ना।
एक्लिप्स का मतलब भी होता है आगे बढ़ना। और बाकी ऑप्शंस की बात करें अगर तो फिजल, फिजल का मतलब होता है चित्कार, ब्लंडर मतलब बड़ी भूल, बड़ी गलती, और अबर्ट मतलब होता है नष्ट करना। तो इसका जो सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In the following questions out of the four alternative select the word opposite in meaning to the word given. Opposite पता करना है। इनकैपेसिटेट, इनकैपेसिटेट का मतलब होता है, अ, पंगु बना देना, किसी को पंगु बनाना। अब ऑप्शन की बात करें तो इसका जो फैसिलिटेट है, फैसिलिटेट का मतलब होता है सुगम बनाना, सुगम बनाना फैसिलिटेट। और क्रिपल, क्रिपल का जो मतलब होता है वो होता है पंगु बनाना, ये भी ये सिनोनिम हो गया इसका क्रिपल। और मैम का मतलब होता है, अ, अपंग या लूला, अपंग। और इमोबिलाइज का मतलब होता है, अ, स्थिर, और इसका मोबिलाइज होता है, मोबिलाइज मतलब गतिशील। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका जो एंटोनिम होगा पंगु बनाना, उसका हो जाएगा सुगम बनाना। मतलब ये पंगु का बनाने का मतलब होता है बाधित कर देना। इसका जो राइट आंसर होगा वो फैसिलिटेट होगा, फैसिलिटेट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेंटियंस, इसका भी हमें बताना है, एंटोनिम बताना है, एंटोनिम इसका बताना है सेंटियंस का। इसका मतलब होता है चेतना, मतलब ध्यान देना। और डिसरिगार्ड, डिसरिगार्ड का मतलब होता है कि अनादर कर देना, ध्यान न देना, अनादर करना। और अप्रिशिएशन का मतलब होता है प्रशंसा। और कॉन्शियसनेस का मतलब होता है, कॉन्शियसनेस का मतलब होता है चेतना। और परसेप्शन का मतलब होता है अनुभूति, परसेप्शन का मतलब होता है अनुभूति। तो इसका जो राइट आंसर होगा, एंटोनिम जो इसका होगा वो होगा डिसरिगार्ड। चेतना मतलब किसी चीज़ को बहुत ध्यान देना और अनादर करना मतलब अनदेखा कर देना। तो इसका जो राइट आंसर है, जो इसका एंटोनिम है, वो है disregard. Next question, in the following questions out of the four alternative select the alternative which best expresses the meaning of the idiom phrase. हमें बताना है इसका मुहावरा, मतलब इसका, इस मुहावरे का क्या मतलब है। रैट रेस, रैट रेस का मतलब होता है कड़ी प्रतिस्पर्धा बोल सकते हैं। अगर हिंदी में बात करें तो ये कड़ी प्रतिस्पर्धा, गला काट प्रतियोगिता ऐसा बोल सकते हैं, रैट रेस। अब देखेंगे नेक्स्ट किस ऑप्शन में ऐसा दिया है, make others fight for scraps and get sadistic pleasure out of it, ये नहीं ऑप्शन है। नेक्स्ट ऑप्शन है be an oppressive boss and treat employees like animals. एक ऑपरेसिव बॉस बनना मतलब दमन करने वाला व्यक्ति बनना, मालिक बनना, और एम्प्लॉयज़ के को के साथ पशुओं की तरह व्यवहार करना, ये भी नहीं है। A of a way of life in which people are caught up in fiercely competitive struggle, इस तरह का जो जीवन जिसमें लोग फियर्सली मतलब बहुत तेजी के साथ प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं फॉर वेल्थ, वेल्थ के लिए यानी धन के लिए और शक्ति के लिए। इसका सही राइट आंसर जो होगा वो सी होगा, रैट रेस, बहुत ज़्यादा स्पर्धा, कड़ी इस प्रतिस्पर्धा बोल सकते हैं। Next question, spin one's wheel. Spin one's wheel का जो मतलब है वो होता है कि कम चीज़ के लिए, कम लाभ के लिए बोल सकते हैं, कम पैसे के लिए ज़्यादा प्रयास करना, अत्यधिक प्रयास करना, कम चीज़ के लिए, कम पैसे के लिए या कम लाभ के लिए अत्यधिक प्रयास करना। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा कि ब्रैगिंग अबाउट वन सेल्फ, नहीं, ये नहीं है। ट्राई योर लक, ये भी नहीं। Expel much effort for little और नो गेन, लिटिल और नो गेन के लिए ज़्यादा प्रयास कर देना, तो ये हो जाएगा सी ऑप्शन, इसका सही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला question, in the following questions out of the four alternatives select the alternative which will improve the bracketed part of the sentence. In case no improvement is needed select no improvement. तो यहाँ पे हमें जो ब्रैकेट पार्ट में दिया है इसको करेक्ट करना है, अगर गलती नहीं है तो इसका आंसर होगा नो इम्प्रूवमेंट। तो क्वेश्चन है कि ए स्मॉल मेक शिफ्ट स्टेज, एक छोटा सा मेक शिफ्ट स्टेज है जो बनाया गया स्टेज है, was construct with a red curtain of for a backdrop. तो यहाँ पे मेक शिफ्ट स्टेज है और स्टेज तो सब्जेक्ट बन नहीं सकता, कोई खुद से काम तो करेगा नहीं, यानी ये जो सेंटेंस है वो पैसिव वॉइस में है। सेंटेंस है किसमें, पैसिव वॉइस में, क्योंकि यहाँ पे मेक शिफ्ट खुद वर्क नहीं करेगा, तो उसमें पैसिव वॉइस में वाज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आता है, वाज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आता है। तो इसका जो सही आंसर होगा कंस्ट्रक्ट यानी वाज कंस्ट्रक्टेड, इसका आंसर हो जाएगा right answer B option. Next question देखते हैं। Take out your binoculars and will see the Andromeda galaxy. अपने बाइनोकुलर्स दूरबीन को निकालो और एंड्रोमेडा गैलेक्सी को देखो। तो ये इंपरेटिव सेंटेंस में वाक्य है, जो सेंटेंस है ये किसमें है, इंपरेटिव सेंटेंस में। और इंपरेटिव सेंटेंस में हम जो पूरा स्ट्रक्चर होता है सेंटेंस का वो प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही होता है, मतलब उसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आती है। तो विल तो नहीं होगा, इसका मतलब इसको करेक्ट करेंगे तो क्या आएगा, केवल सी आएगा। तो जो राइट आंसर हो जाएगा वो ए ऑप्शन, 17 का ए, यानी सी केवल होगा, विल सी नहीं, ऐसा इंपरेटिव सेंटेंस में नहीं देखने को मिलता। Next question.
In the following questions out of the four alternative select the alternative which is the best substitute of the word phrase. Word phrase का जो सबसे अच्छा सब्स्टिट्यूशन है वो बताना है। टेक अवे और अल्टर द, यानी हमें बताना है इसका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बोल सकते हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। इसमें कह रहा है कि टेक अवे और alter the natural qualities of, जो नेचुरल क्वालिटीज है उसको परिवर्तित कर देना, उसको बदल देना। तो इसका मतलब नेचुरल क्वालिटी को परिवर्तित करने का, तो डी यहाँ पे लगा हुआ प्रीफिक्स डी नेचर करना, तो इसका जो राइट आंसर है वो डी नेचर है, यानी कि किसी चीज़ की जो वास्तविक क्वालिटी है उसको बदल देना, स्वभाव वाली जो उसकी प्राकृतिक क्वालिटी है उसको चेंज कर देना। इसमें बात करें बी ऑप्शन की, तो अनअडल्टरेटेड का मतलब होता है कि अडल्टरेटेड मतलब होता है मिलावट करना, और अनअडल्टरेटेड मतलब शुद्ध बोल सकते हैं, कोई मिलावट नहीं। ऑथेंटिक का मतलब होता है असली, और लिम्पिड, लिम्पिड का जो मतलब है वो है शांत या स्पष्ट। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नेचर कर देना किसी चीज को। Next question, decay of organic matter producing a fetid smell. Organic matter decay, decay मतलब होता है क्षय, नष्ट होना। Organic matter producing a fetid smell, उसमें से जो फेटिड मतलब होता है दुर्गंध, तो दुर्गंध जो आ रहा है, फेटिड स्मेल जो आ रहा है, उसको हम क्या कर रहे हैं कि उसका क्षय कर दे रहे हैं। तो उसका क्षय, इसके लिए जो वन वर्ड आएगा, एक शब्द आएगा, किसी चीज़ की दुर्गंध को खत्म करना, उसके लिए वर्ड जो आएगा वन वर्ड वो आएगा पुट्रेफाई। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो पुट्रेफाई होगा। यहाँ पे क्या मिस्टेक हो रहा है, हाँ, डीके ऑफ ऑर्गेनिक मैटर मतलब किसी ऑर्गेनिक मैटर का, हाँ यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे ऑर्गेनिक मैटर यानी कि किसी कार्बनिक चीज़ का नष्ट होना, सड़ना, ठीक है, प्रोड्यूसिंग अ फेटिड स्मेल, और उससे एक दुर्गंध उत्पन्न होना, तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं पुट्रेफाई। मतलब किसी चीज़ का जैव पदार्थ जो होते हैं जो सड़ जाते हैं उसमें जो दुर्गंध उत्पन्न होने लगती है, तो उस पूरे प्रोसेस को बोल देते हैं हम एक वर्ड में पुट्रेफाई। नेक्स्ट अगर ऑप्शंस की बात कर लें तो क्रिस्प का मतलब होता है कुरकुरा, और नियोटेरिक, नियोटेरिक का मतलब होता है मॉडर्न या आधुनिक, नियोटेरिक, और वर्जिन, वर्जिन का मतलब होता है पवित्र। तो इसका राइट आंसर है ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है ये इंग्लिश का। In the following questions four words are given, out of which one word is correctly spelled. एक वर्ड इसका करेक्टली स्पेल्ड है, select the correctly spelled word. तो हमें करेक्ट स्पेल्ड वर्ड इसमें पता करना है। तो इसका जो करेक्ट यहाँ पे मिस्टेक है, बिरीविंग, यहाँ पे बिरीव का जो स्पेलिंग है वो एरर है इसमें, बी बाकी सारे तो सही। अच्छा, correct spell, correctly spelled word पता करना है, नहीं ये ऑप्शन नहीं सही है, ये रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है, ये ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन। इसका जो करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है वो है बिरीविंग, जिसका मतलब होता है वंचित करना, जिसका मतलब होता है वंचित करना। तो इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन। तो इंग्लिश की क्लास इसी पे खत्म होती है। सर आएंगे अभी पढ़ाएंगे आपको, जीएस पढ़ाएंगे। Thank you.
चलिएगा रॉका के प्रश्नों को देखेंगे, जिसमें जनरल अवेयरनेस के पार्ट पर हम आपसे चर्चा करेंगे। जो प्रश्न है आपका, उस प्रश्नों पे हम बात करेंगे आपसे। ट्वेंटी प्रश्नों को आप लोगों ने देखा, जो इंग्लिश का जो प्रश्न था, उसके बाद रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस जो रागा के प्रश्नों को हम देखेंगे। रागा के प्रश्नों के बाद जो जनरल अवेयरनेस के जो प्रश्न है उस पर हम आपसे बात बात करेंगे। कह रहा प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। ये प्रश्न जो था आपको मिला भी था, ये प्रश्न जो है आप देखे होंगे, मैंने आपको जब एक्स ग्रुप वाले कराया था तो वहाँ पे भी ये प्रश्न था। साइंस वाले प्रश्न तो कॉमन ही प्रश्न होते हैं। तो ये कह रहा है कि प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं। देखो बैरोमीटर का प्रयोग किसके लिए करते हैं? बैरोमीटर का प्रयोग दाब को मापने के लिए किया जाता है। दाब या दबाव कहा जाता है। P equal to F by A। F का मतलब होता है फोर्स और A का मतलब होता है एरिया, बल अपान क्षेत्रफल। इसे, इसको नापने के लिए जो होता है बैरोमीटर का प्रयोग करते हैं। और यहाँ पे आपसे पूछ रहा है प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए, तो याद रखिएगा साइनोमीटर तो ये नहीं होगा, क्योंकि साइनोमीटर आप देखे होंगे सायरन बजाने से संबंधित है ये। ये आपका क्रोनोमीटर, ये इसे कहा जाता है ल्यूसीमीटर कहा जाता है। तो प्रकाश की तीव्रता को जो मेजरमेंट किया जाता है, जो मापक यंत्र है, जो लूसीमीटर के द्वारा प्रकाश की तीव्रता को जो मापन करने वाला यंत्र है, तो उसका यंत्र का नाम है ल्यूसीमीटर। ये will be the right answer. ये आपके दिए गए प्रश्न का जो होगा, ये आपके दिए गए प्रश्न का क्या होगा, सही उत्तर होगा। आगे चलिएगा, अगला प्रश्न आपसे कह रहा है कि ध्वनि तरंगों से कौन सा शब्द जुड़ा हुआ नहीं है। Which term is not associated with sound wave. कह रहा है ध्वनि तरंगे, ध्वनि तरंगों से कौन सा जो शब्द है यह जुड़ा नहीं है। हर्ट्ज ये क्या करता है, आवृत्ति को मापने का काम करता है। आवृत्ति हर्ट्ज इसका यूनिट होता है आवृत्ति का, प्रति सेकंड चक्रों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं। और यहाँ पे आपसे कह रहा है डेसिबल, डेसिबल से ध्वनि की तीव्रता को मापा जाता है।
और कैंडला से ज्योति तीव्रता को मापने का काम करता है ये। ज्योति तीव्रता को मापने का काम करता है कैंडिला। और अगला है मैक। मैक जो होता है ये उच्च ध्वनि को मापने का काम करता है, उच्च वेग या ध्वनि। तो प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, ध्वनि तरंगों से कौन सा शब्द नहीं जुड़ा है? तो जो प्रश्न जो है ये कौन सा जो है नहीं जुड़ा है, तो ये आप देख रहे होंगे ज्योति तीव्रता, C will be the right answer. जो बाईसवां प्रश्न है, इस बाईसवें प्रश्न का जो सी होगा ये सी आपका सही उत्तर होगा। अब अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तेईसवां प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि नहीं है? दो बातें हमें समझना रहता है, एक सदिश राशि और एक अदिश राशि होता है। लिख लीजिएगा, सदिश राशि ऐसी भौतिक राशियां जिन्हें व्यक्त करने के लिए परिमाण के साथ साथ दिशा की आवश्यकता होती है, उन्हें सदिश राशि कहते हैं। बल, वेग, त्वरण, विस्थापन, ये सब सदिश राशि के उदाहरण है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्रश्न आपसे कह रहा है कि कौन सदिश राशि नहीं है। बल क्या है? सदिश राशि है। वेग क्या है? सदिश राशि है। और विस्थापन क्या है? सदिश राशि। कार्य, A will be the right answer. अदिश राशि का उदाहरण होगा। जो तेईसवां प्रश्न है उस तेईसवें प्रश्न का जो राइट आंसर होगा वो ए आपके दिए गए प्रश्न का ये क्या होगा, यहाँ पर सही उत्तर होगा। और अगला प्रश्न जो है आपका कह रहा है, चौबीसवां प्रश्न कह रहा है Chandragupta Maurya was an ardent followers of, Chandragupta Maurya किसके प्रबल अनुयायी थे? प्रश्न आपसे कह रहा है चंद्रगुप्त जो मौर्य थे, ये चंद्रगुप्त मौर्य किसके प्रबल अनुयायी थे? यहाँ पे कह रहा है कि सिख धर्म के प्रबल अनुयायी थे, या कह रहा है जैन धर्म के प्रबल अनुयायी थे, या बौद्ध धर्म के थे, या आपसे कह रहा है जीव धर्म के थे। तो याद रखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य जो थे ये यहाँ पर जो आपका जाएगा ये बौद्ध धर्म के जो थे ये अनुयायी थे। तो इस बात को आप याद रखिएगा। 24 प्रश्न का जो राइट आंसर है ये, अच्छा अच्छा चंद्रगुप्त मौर्य सॉरी, ये ये आपका जो संलेखना विधि से इन्होंने भद्रबाहु और स्थूलभद्र ये बाद में जाते हैं, तो ये चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म से रिलेटेड थे, जैन धर्म से रिलेटेड थे। ये, ये इसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा। ये अगला, ये अगला पॉइंट है, कह रहा है सूर्य मंदिर कौन से राज्य में स्थित है। देखिएगा किस राज्य में जो है सूर्य मंदिर जो है ये पाया जाता है। ये आपसे कह रहा है राजस्थान में, ये आंध्र प्रदेश में, या उड़ीसा या तमिलनाडु। याद रखिएगा जो सूर्य मंदिर है ये उड़ीसा का सूर्य मंदिर, जो कोणार्क का सूर्य मंदिर कहा जाता है, ये कोणार्क का सूर्य मंदिर इसे कहते हैं कोणार्क का सूर्य मंदिर। गंगवंशीय शासक नरसिंह देव ने इसको बनवाया था। Y Group का प्रश्न है ये, गंगवंशीय शासक Practice Set थर्ड हम लोग लेकर आए हैं आप लोगों के सामने। तो गंगवंशीय जो शासक था नरसिंह देव ने बनवाया था। ये प्रश्न भी आपसे कई बार पूछा जाता है। ये सी आपके प्रश्न का सही आंसर होगा। अगला कह रहा है आकार के संदर्भ में पृथ्वी हमारे सौर मंडल में किस क्रम पर आती है। क्या कह रहा है, सौर मंडल में क्रमांक आपसे पूछा गया है। 26 प्रश्न का जो राइट आंसर है वो पांचवें नंबर पे है। अगर कहें तो इसको मैं आपको एक बार समझा दे रहा हूं। देखिएगा सूर्य पहले है, सूर्य के बाद आप शुरू करिएगा बुध से। बुध एक, एक डेट छोड़ दीजिएगा, बुध बृहस्पति शुक्र आएगा, शुक्र के बाद शनि रवि, फिर इसके बाद ये सीरीज होता है, इसके बाद मंगल आएगा, इसके बाद बृहस्पति आएगा, तो ये सीरीज होता है। तो अब ये कह रहा है कि आकार के संदर्भ में पृथ्वी हमारे सौर मंडल में, जब आकार के ये सीरीज के हिसाब से होता तो ये थर्ड नंबर पे है, सीरीज के हिसाब से थर्ड नंबर पे है, लेकिन आपसे आकार के हिसाब से पूछा गया है तो जब आकार के हिसाब से हम देखेंगे तो उसे कहा जाता है फिफ्थ नंबर पे है। ये आपके दिए गए प्रश्न का सही आंसर होगा। 26 के बाद आपसे कह रहा है भारत के सबसे बड़ी सौर शक्ति संयंत्र कहाँ पर स्थित है? गुजरात के कच्छ के रण में, नागरकोइल में, जैसलमेर में, माधापुर में। तो याद रखिएगा 27 प्रश्न का जो राइट आंसर है ये कह रहा है कि भारत की सबसे बड़ी सौर शक्ति कहाँ है, तो ये माधापुर में लगाए जाने की बात की गई थी, उस समय ये करंट में न्यूज था। और अगला प्रश्न आपसे कह रहा है केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप की राजधानी। देखो लक्षद्वीप की जो राजधानी है पांडिचेरी, दमन या कवरती या पोर्ट ब्लेयर। तो याद रखिएगा अंडमान निकोबार का पोर्ट ब्लेयर है और इसका आपको मिलेगा कवरती। तो लक्षद्वीप की जो कैपिटल है ये प्रवाल निर्मित द्वीप भी है और ये आपका मिलेगा अंडमान निकोबार। तो ये 28 प्रश्न हुआ। इसके बाद जो आपके प्रश्न है मैथमेटिक्स के प्रश्नों को आप सॉल्व करिएगा। चलिएगा यहीं पे इस क्लास को जो है आगे इसके आगे लेके चलते हैं।
जय हिंद। Y group का आप लोग Practice Set थर्ड देख रहे हैं और इसके बाद फिर अगले दिन आपका एक्स ग्रुप का होगा, ठीक ना। तो बताया गया है कि भाई अल्टरनेट करके ये चलेगा। इसके बाद बार-बार इंफॉर्मेशन हम लोग दे रहे हैं। नेवी एसएसआर और एमआर का प्रैक्टिस बैच बहुत जल्दी आ रहा है आपके सामने और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। और यदि एडमिशन आपको लेना है, ठीक है, तो एडमिशन ओपन है, जिसमें आपकी क्लासें चलती है, रेगुलर क्लास है आपका, उसमें practice batch free of cost रहता है। ये तो सबके लिए है, ठीक ना, लेकिन उसका जो फ्री ऑफ कॉस्ट में दिया जाता है, ठीक ना, उसमें थोड़ा सा कंटेंट चेंज भी रहता है, ठीक ना, नहीं क्वेश्चन का पैटर्न भी चेंज है, तो ध्यान रहे। <clears throat> तो एक्स ग्रुप का अगले दिन होगा। आज y group का प्रैक्टिस नंबर थर्ड है और इस पर आप लोग देख रहे होंगे क्वेश्चन आपका आ रहा है 29 नंबर मैथमेटिक्स का है। और यहाँ से आप लोग 29 से 50 तक रागा में जो अभी सर जीके का 9 प्रश्न सर 8 करा करके गए हैं, इसके बाद जितने भी प्रश्न आपको मिलेंगे उसमें अर्थमेटिक और रीजनिंग का प्रश्न है, क्योंकि इसमें वेरिएशन होता है। बार-बार हम बताते हैं y group का जब भी पेपर आपका होता है तो वेरिएशन होता है रीजनिंग और सॉरी जीके और मैथमेटिक्स में। कभी उस जीके का 7 देता है, कभी 8 देता है और कभी 10 दे देता है, ठीक ना। और इसी तरीके से आपका अर्थमेटिक का भी कंडीशन यही है, कभी 7 देगा, कभी 8 देगा, कभी 10 देता है, ठीक ना। रीजनिंग का लगभग 12 से लेकर के 15 प्रश्नों तक निश्चित रूप से दिया जाते हैं। और जो इंग्लिश का है उसमें वेरिएशन नहीं होता है, रागा में आपस में वेरिएशन है भाई, लेकिन इंग्लिश में 20 क्वेश्चन हमेशा आना है, एक्स हो या वाई हो, ठीक ना। तो इस पैटर्न पर आपका जो Practice Set चल रहा है वह आपके परीक्षा के दृष्टि से बेहतर है और इससे बेहतर कंटेंट शायद कहीं आपको नहीं मिलेगा। यदि आप परीक्षा दे रहे होंगे तो इन सभी प्रश्नों से जो आपको कराया जा रहा है, जितने करा चुके हैं उसको मैच करिएगा, आपका सेम टू सेम मैच होगा, ठीक ना। चलिए देखिए, ये आपका वर्गमूल का प्रश्न है, ठीक ना, स्क्वायर रूट का प्रश्न है भाई, और इसे हम देखते हैं कि क्या दिया है। What is the value of root में, इसका हम टेक्निक आपको समझा देते हैं। यदि इस तरह से प्रश्न लिखा गया हो, इसको हमेशा याद रखिएगा।
ध्यान दें, यदि a plus minus b a plus minus ऐसे लिखा हो टू रूट बी का वर्गमूल ज्ञात कीजिए, ठीक ना। यहां दो होना चाहिए, यदि दो नहीं है तो यहां से जो संख्या होगी उसमें से आप चार फैक्टर करके दो को बाहर कर लेंगे वर्गमूल निकाल करके, मैंने इसी रूप में प्रश्न आपका होना चाहिए। यदि है इस फॉर्म में तो यहाँ जो नंबर होगा करनी में बी के जगह पर कोई भी संख्या यदि है तो उसका ऐसा दो गुणनखंड बनाएंगे आप। यहाँ लिखी गई संख्या का ऐसा दो फैक्टर बनाइए कि उस फैक्टर का सम, इस फैक्टर का सम, यहाँ जो संख्या है इस संख्या का ऐसा दो गुणनखंड आपको बनाना है कि खंडों का योगफल किसके बराबर आ जाए, ए के बराबर हो जाए। ध्यान रहिए, इसको बढ़िया से समझिए इस ट्रिक को, क्योंकि हम अल्जेब्रिक फॉर्म में लिख रहे हैं, ठीक ना। यहाँ जो संख्या लिखी गई होगी उस संख्या का दो गुणनखंड ऐसा बनाइए कि खंडों का योगफल ए के बराबर हो जाए, ठीक है। जैसे हमने मान लिया कि ये हुआ, ठीक है। अब ये जो फैक्टर बने हैं उसी को करणी में लिखेंगे, बड़ी वाले को पहले लिख लीजिएगा, छोटी वाले को बाद में, करणी में ही लिखना है। प्लस होगा तो प्लस दे दीजिएगा, माइनस है तो माइनस लगा दीजिएगा, तो ये आपका स्क्वायर रूट हो जाएगा, वर्गमूल हो जाएगा। इसी पैटर्न पर यह प्रश्न लिखा गया है। करणी में देखिए 18 माइनस है, दो करणी में 77 है। 77 का दो गुणनखंड करिए कि उन खंडों का योगफल 18 आ जाए, ठीक है। तो देखिए ग्यारह गुणे सात, ग्यारह सात सतहत्तर होता है, ग्यारह और सात मिल करके कितना हो जाएगा, 18 आ जाएगा, ठीक ना। जोड़ने पर इन खंडों का योगफल 18 के बराबर आता है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा, आंसर निकालना है तो देखिए ये आप करणी में ग्यारह लिख दीजिए, ठीक ना, प्लस नहीं है माइनस है तो माइनस लगा दीजिए, ठीक है, और करणी में सात, इन दोनों को रूट में लिखना है और जो यहाँ साइन रहेगा उसी साइन को लगा दीजिए, हो गया आंसर इसका, इसका वर्गमूल हो गया, करणी के अंदर ही इसका वर्गमूल आ रहा है, ठीक ना। इसकी जो वैल्यू पूछी गई है यह रूट ग्यारह माइनस रूट सात हुआ, और ये आंसर आपका C is the right answer, C उत्तर सही है। तो यह मेथड आपको याद रखना है, ठीक ना। एक और इस पर ट्रिक है, जब पढ़ाते हैं उस समय बताते भी हैं, वो भी देख लें आप लोग। सेकेंड ट्रिक, कभी कभी यह ए प्लस माइनस करणी में बी ही दे देता है और यहाँ बी के जगह पर कोई ऐसी संख्या नहीं है, दो बाहर नहीं है और कोई भी ऐसा फैक्टर इसमें चार का नहीं है, मैंने जो अंदर संख्या यहाँ लिखी गई है वह चार के मल्टीपल में नहीं है, चार के गुणज में नहीं है। जब चार के गुणज में नहीं है तब कैसे निकालेंगे, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर एक ही चीज आपको देखना है कि इसके डबल से यह एक कम है कि नहीं, डबल से एक कम होना चाहिए। यदि उसके डबल से एक जगह जो संख्या रहेगी उसके डबल से एक यदि संख्या कम है करणी के अंदर तो डायरेक्ट इसका आंसर हो जाएगा भाई, इसी को हाफ के रूप में लिख देना है, प्लस होगा तो प्लस, माइनस है तो माइनस, फिर हाफ लगा दीजिए तो उत्तर हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल देख लीजिए उस पर, ये है एग्जाम्पल, करणी में जैसे तीन धन पांच दे दिया है, ठीक है, तीन का डबल छह होता है, तीन का डबल कितना होगा छह, छह से एक कम है ये है भी, ठीक ना, इस फॉर्म में तो नहीं है लेकिन इस फॉर्म में दिख रहा है, तो हम इसका डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हैं। नहीं, ये आपको चेक करना है इसके डबल से एक कम है कि नहीं, डबल से एक कम आ रहा है, तीन दूनी छः, छः माइनस एक करेंगे तो पांच आएगा, तो बन रहा है इस फॉर्म पर, तो डायरेक्ट इसका उत्तर लिखना है, जो करणी में पांच है इसी को आप हाफ कर दीजिए, प्लस है तो प्लस लगा दीजिए, करणी में एक बटे दो हो गया आंसर। आप होल स्क्वायर करेंगे यही आएगा, वर्ग करके देखेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक ना, तो ये इसका मान हो गया। ऐसे ही कोई भी प्रश्न आपको बनाना है, जैसे ग्यारह माइनस करनी में ग्यारह दूनी बाईस, एक कम करके लिख दीजिए, हो गया प्रश्न। अब इसका आंसर क्या हो जाएगा, करनी में इक्कीस बटे दो माइनस एक बटे दो, इस तरीके से उत्तर आप निकाल सकते हैं आसानी से, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न देखिए, तो इस पर हमने दो ट्रिक्स बता दिया। अगला प्रश्न ये रहा तीस नंबर। देखिए इस प्रश्न में क्या कहा है, how many factors of 420 are prime numbers, 420 के कितने गुणनखंड अभाज्य संख्याएं होगी। आइए गुणनखंड करते हैं भाई, 420 का फैक्टर करिए, दो से काटिए, दो दूनी चार, फिर दो से डिविजिबल है, फिर तीन से कटेगा ये, फिर पांच से कट रहा है, ठीक ना। ये अभाज्य गुणनखंड हुए। और पूछ रहा है इसमें कितने अभाज्य गुणनखंड होंगे, तो देखिए एक दो तीन चार, कितने हैं भाई, चार अभाज्य गुणनखंड है इसके।
भाई दो भी प्राइम नंबर होता है, ये केवल पूछा गया है, ठीक ना, कि कितने इसके अभाज्य गुणनखंड है। यदि इसमें पूछा जाता कि कुल कितने गुणनखंड होंगे या कुल कितने इसके भाजक होंगे, तो भाजकों की संख्या या कुल गुणनखंडों की संख्या के लिए हमने फार्मूला बता चुके हैं, वह फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं जो पिछले प्रैक्टिस सेटों में था, ठीक ना। लेकिन यहाँ पर सीधे केवल पूछ रहा है कि कितने गुणनखंड अभाज्य संख्याएं होगी, तो इसके चार अभाज्य गुणनखंड संख्या है, एक दो तीन चार, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं। Which of the following numbers is the divisible by nine? निम्नलिखित में से कौन सी संख्या नौ से क्या है, विभाज्य है। नौ से संख्या कौन सी विभाजित है? ऑप्शन को देख करके हल करना है, क्योंकि अब ऑप्शन में किस तरीके से चेक करेंगे कि कौन संख्या नाइन से डिविजिबल है भाई, नौ से कौन सी संख्या विभाजित है। तो नौ से विभाजित वही संख्या होती है जिनके अंकों का योग नाइन के मल्टीपल में हो, अर्थात नाइन से डिविजिबल हो। संख्या के अंकों का योगफल यदि नाइन से विभाजित है तो वह संख्या नाइन से पूर्णतया विभाजित होगी। आइए जोड़ते हैं, पाँच पाँच दस, पाँच पंद्रह और पंद्रह छः इक्कीस, और यह इसका योगफल इक्कीस आ रहा है जो नाइन के टेबल में नहीं है, इसलिए यह संख्या नहीं विभाजित होगी। चार तिहाई बारह, सोलह, सत्रह, अठारह, देखिए ध्यान दीजिएगा, चार चार आठ, चार बारह, बारह चार सोलह, सोलह सत्रह अठारह हो रहा है, और अठारह नाइन के टेबल में है, नौ से विभाजित हो रही है, यह संख्या नाइन से पूर्णतः विभाजित होगी। अगला भी चेक करके देखते हैं, पाँच पाँच दस, पाँच पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस और एक इक्कीस, इसका भी योग आ रहा है। यह भी नौ के टेबल में, नाइन के टेबल में नहीं है इसका योगफल, इसलिए यह संख्या नाइन से विभाजित नहीं होगी। यहाँ देखिए छः पाँच छः चार दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस, और उन्नीस नाइन के टेबल में नहीं आता है, तो यह भी संख्या नौ से विभाजित नहीं होगी, तो ये संख्या विभाजित है। तो इस तरीके से आपको चेक करना है। संख्या के अंकों का योग देख लीजिए कि कितना आ रहा है। यदि योगफल नाइन के टेबल में है, वह संख्या नाइन से विभाजित हो जाती है। नाइन और थ्री का मेथड सेम है। चलिए अगला प्रश्न देखें आप। ये अलजबरा से रिलेटेड प्रश्न है। What is the value of इतना दिया है, ठीक है। चलिए दिखाते हैं इसका सोल्यूशन। देखिए A cube plus B cube के फॉर्म में ऊपर लिखा है, तो A cube plus B cube का फार्मूला हम लोग जानते हैं। इस फॉर्म में है भाई, ए बराबर 0.4 ले लिया जाए, बी बराबर 0.6 ले लिया जाए, तो ये आपका बन रहा है ए क्यूब हो जाएगा, ठीक है, इसके जगह पर बी हो जाएगा, और नीचे की जो वैल्यू आ रही है A square B square minus A into B, यदि ऊपर फार्मूला लगाया जाए तो फर्स्ट ब्रैकेट में ए प्लस बी होगा और सेकंड में क्या हो जाएगा भाई, सेकंड में हो रहा है A square B square minus A B divided by, नीचे की वैल्यू भी सेम है, कैंसिल हो जाएगा, बचा कितना भाई ए प्लस बी, और ए बराबर कितना है तो 0.4 है, बी बराबर 0.6 है, जोड़ दीजिए 1.0, अर्थात ये सी उत्तर सही है। ठीक है, सी आंसर इसका करेक्ट है भाई, ठीक ना। इस टाइप से कोई भी प्रश्न हो ध्यान रहे, यहाँ A cube plus B cube है, यदि माइनस रहता तो दोनों को घटा दीजिएगा, यदि नीचे कुछ भी वैल्यू लिखा हुआ देखिए और क्यूब में ऊपर लिखा है तो समझ जाइए कि आप यदि प्लस में दिया है तो दोनों को जोड़ दीजिएगा, और यदि माइनस में दिया है तो दोनों को माइनस कर दीजिएगा, आंसर निकल जाएगा, ठीक ना। 33 नंबर देखिए, A and B together can do a piece of work in 20 days and A alone can do it in 30 days. A अकेले 30 दिनों में किसी काम को समाप्त कर सकता है, तो B alone can do the work in how many days. B अकेले उस कार्य को कितने समय में समाप्त करेगा, ठीक ना। दोनों मिलकर के कितने दिन में करते हैं भाई, 20 दिनों में समाप्त करते हैं, और ए यदि अकेले काम करता है तो 30 दिन का समय लगता है, तो बी अकेले उस कार्य को कितने टाइम में समाप्त कर सकता है, ठीक ना। तो दोनों का देखिए एक दिन का काम एक बटे बीस हो जाएगा और ए का एक दिन का काम एक बटे तीस होगा। यदि हम दोनों में से ए का एक दिन का वर्ग घटा दे तो किसका निकलेगा, बी का निकल जाएगा, ठीक है। और बी का जब एक दिन का काम निकलेगा तो पूरा आप निकाल ही सकते हैं, अर्थात इसका हम इन्वर्स कर दें तो भी काम तमाम हो जाएगा, माने बी का डायरेक्ट पता चलेगा कि कितना टाइम आ रहा है। हल करिए इसे, एलसीएम लेंगे, एलसीएम 60 हो रहा है, बीस तिहाई साठ हो जाएगा, सॉल्व करेंगे एक बटे साठ होगा, इनवर्स में है तो 60 दिन हो जाएगा, और ये उत्तर आपका बी सही है। हमने फार्मूला अप्लाई किया है, आप देख लीजिए, और नहीं याद होता है तो दोनों का एक दिन का काम में से जिसका दिया है उसका एक दिन का काम घटा करके और फिर उसको प्रतिलोम कर दीजिएगा, उल्टा कर दीजिएगा, तो जो पूछ रहा है वो निकल जाएगा।
थर्टी फोर नंबर ये भी आपका उसी का प्रश्न है। If two by fifth of a certain is filled in six minute then how <clears throat> what is the time in minute needed to fill in the remaining part. यदि टंकी का दो बटे पांचवा भाग छह मिनट में भर जाता है तो बचा हुआ भाग कितने समय में भरेगा? बचा हुआ पूछ रहा है, ध्यान दीजिएगा। देखिए दो बटे ऐकिक नियम लगा दीजिए, दो बटे पांच भाग, इसको एमडीएच पर भी किया जा सकता है, ठीक ना, दिखा देते हैं आपको पहले। दो बटे पांचवा भाग कितने समय में? छह मिनट में भरता है भाई, छह मिनट में भर जाता है। पूरा भाग भरने में कितना समय लगेगा? तो छह गुणे पांच बटे दो कर देंगे, पंद्रह मिनट लगता है भाई। पूरे भाग को भरने में पंद्रह मिनट का समय लगता है। दो बटे पांच भाग भर गया है तो शेष भाग आप कहीं निकाल लीजिए। शेष भाग कितना होगा? तो एक भाग में से आप दो बटे पाँच को घटाएंगे तो तीन बटे पाँच भाग ये बचा, ठीक ना। अब ये भाग भरने में कितना टाइम लगेगा? तो पंद्रह गुणे दो तीन बटे पाँच हो जाएगा, पाँच से काट दीजिए, तीन तीरी का नौ, नौ मिनट का समय लगेगा। ये आंसर भी सही है, ठीक ना। और दूसरा तरीका भी समझिए भाई, दूसरा तरीका हम जो बताने जा रहे हैं वह देखिए, यहां पर बता रहे हैं। दो बटे पांचवा भाग छह मिनट में भरता है, भरना वर्क होता है, ठीक ना, कार्य होता है, तो छह बटे में दो बटे पांच लिख दीजिएगा। एक मिनट का समय लगता है शेष भाग को भरने में, और शेष भाग कितना है? तीन बटे पांच है, तीन बटे पांच यहाँ कर दीजिए, हर से हर को काट दीजिएगा, ठीक ना। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, दो से ये कट जाएगा, तीन तिरी का नौ, एक्स बराबर नौ मिनट, ठीक है। डायरेक्ट इससे भी आंसर आ जाएगा। समझ गए होंगे। इतना हल नहीं करना है तो उस मेथड का प्रयोग करिए, आसानी से निकल जाएगा, ठीक ना। भरने का जो देता है वह कार्य देता है। फार्मूला हम लगाए हैं M one D one H one by W one और M two D two H two by W two, ठीक ना। इस फार्मूले का हमने प्रयोग किया और ये सॉल्व किया, ठीक है। अगला प्रश्न देखें आप, thirty five number. If x upon y is equal to three by five then what is the ratio of this plus this. बहुत आसान प्रश्न है। X बटे y, मैंने x का मान तीन दिया है, y बराबर पांच दिया है भाई। X बराबर है, x की जो वैल्यू है तीन, ऊपर का ऊपर और नीचे का नीचे से कंपेयर कर लेंगे तो उसकी वैल्यू निकल जाएगा। लेकिन यह तभी हम अप्लाई करते हैं, ठीक ना। इसके पिछले हम जो पढ़ा रहे थे Practice Set उसमें बताए भी थे कि इस टाइप का कोई भी प्रश्न हो जब होमोजीनियस में देता है तभी हम उसकी वैल्यू डायरेक्ट अप्लाई करते हैं, अन्यथा वह जो है डिफाइन होता ही नहीं है, ठीक ना। तो यहाँ होमोजीनियस फॉर्म में है फाइव एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी है, तीन है, तीन रख दीजिए, पंद्रह हो जाएगा, प्लस दो गुणे वाई, वाई बराबर पाँच है, दस हो जाएगा, ठीक ना। अनुपात पूछा गया है। फिर देखिए फाइव एक्स पाँच तिहाई पंद्रह माइनस वाई बराबर पाँच। अब इसको हल कर लिया जाए तो ये आ रहा है पच्चीस अनुपाते दस, और इसको पाँच से काट दिया जाए तो पाँच अनुपाते दो हो जाएगा, फाइव रेशियो टू, और ये आंसर आपका ए सही है, ए उत्तर सही आ रहा है, ठीक है। साधारण प्रश्न है, लेकिन जब जानते हैं तभी आपके लिए सिंपल लगेगा, अन्यथा ये एक तरह से समझिए कि टफ भी है, जानकारी होनी चाहिए। अगला प्रश्न देखिए आप, thirty six number, the mean of fifteen numbers is forty, if two numbers forty five and thirty five are removed, ध्यान दीजिएगा इसमें, then what will be the mean of remaining numbers. पंद्रह संख्याओं का औसत चालीस दिया है भाई, पंद्रह से चालीस में जब आप गुणा करेंगे तो पंद्रह संख्याओं का योगफल हो जाएगा, पंद्रह चौका साठ, छह सौ आ रहा है, सभी संख्याओं का योग हो गया ये। यदि दो संख्याएँ पैंतालीस और पैंतीस को हटा दिया जाए तो जोड़ लीजिए कितना उससे कम करने के लिए कह रहा है, दो संख्या को हटाने के लिए कहा गया है, पैंतालीस और पैंतीस मिलकर के हो जाएगा आपका अस्सी। अस्सी को कह रहा है कि हटा दीजिए, मैंने इन दोनों संख्याओं को रिमूव करने के लिए कह रहा है, हटाने के लिए कह दिया, हमने हटा दिया। पैंतालीस और पैंतीस मिलकर के हो गया आपका अस्सी, ठीक है। अस्सी को हटा दिया जाए तो शेष संख्याओं का औसत क्या होगा। अब संख्याएँ बची कितनी भाई, पंद्रह में से दो को हटा दिया जाए तो संख्याएँ कितनी हो गई, तेरह, और तेरह संख्याओं का यह योगफल हो गया। इसमें यदि तेरह से भाग दिया जाए योगफल में तो उस शेष संख्याओं का एवरेज निकल जाएगा। अब इसको हल तो करना है, केवल घटा दिया जाए तो जीरो हो जाएगा, आठ छः आठ दो दस हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा टू, ठीक है, पाँच तेरह चौका बावन चालीस आ रहा है, ठीक ना। ये आपका उत्तर सही है, बी उत्तर सही आ रहा है इसका, ठीक ना।
एक बार देख लीजिए ध्यान से क्या बताया गया है। पंद्रह संख्याओं का जब एवरेज चालीस दिया है तो पंद्रह गुणे चालीस करेंगे तो योगफल निकल जाएगा। दो संख्याओं को हटाने के लिए अगर हटा दीजिए, जोड़ करके घटा दिए, हट गई संख्या, योगफल से उसका हमने माइनस कर दिया वैल्यू को। अब बची संख्या कितनी, तो पंद्रह में से दो को हटाया गया है तो बचा तेरह है ना, तेरह से भाग दे देंगे तो शेष संख्याओं का औसत हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें आप, थर्टी सेवन नंबर प्रश्न ये रहा। If the price of a commodity is the decreased by 40% and its the consumption is increased by 30%, then what will be the percentage increase in the expenditure of the commodity? यदि एक वस्तु की कीमत 40% कम हो जाती है तथा उसकी खपत 30% बढ़ जाती है, देखिए कीमत घट गई लेकिन खाना हमने क्या किया, ज्यादा कर दिया, मैंने उस वस्तु का उपभोग हमने क्या किया, 30% बढ़ा दिया, रेट बढ़ा घटा है 40% और उसका उपयोग हमने 30% ज्यादा यूज करना शुरू किए हैं। वस्तु के खर्च में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी? फार्मूला हम लगाते हैं भाई, ये फार्मूला हम लोग यूज करते हैं, x plus y plus x into y by hundred, ठीक है। डिक्रीज शब्द दिया है प्रश्न में, कमी शब्द दिया है तो माइनस किया जाएगा भाई, और यदि वृद्धि शब्द दिया है तो हम क्या करेंगे, प्लस कर लेंगे, ठीक ना, वृद्धि के लिए प्लस करना है। एक्स बराबर देखिए 40% कम किया है, 40 माइनस हो जाएगा, खपत बढ़ा दिया तो प्लस 30 हो गया, प्लस माइनस चालीस गुणे तीस बटे में सौ, इसको हल किया जाएगा तो चार तिहाई बारह निगेटिव हो रहा है, माइनस चालीस में से तीस को घटाएंगे माइनस दस हो जाएगा, उधर भी माइनस आ रहा है, चार तिहाई बारह अर्थात माइनस बाईस, अर्थात बाईस परसेंट डिक्रीज हो गया, बाईस प्रतिशत जो है कम हो गया, डिक्रीज बाईस प्रतिशत कम हो गया, बाईस प्रतिशत की कमी हो गई। ए ऑप्शन आपका सही आ रहा है, ए उत्तर इसका सही है। चलिए आगे देखिए। In the following question select the odd word from the given alternatives. यहां से हम लोग रीजनिंग के प्रश्नों को अब देख रहे हैं, ठीक ना। और ये है आपका देखिए क्लासिफिकेशन चैप्टर का, वर्गीकरण चैप्टर का, जिसमें पूछा गया है कि कौन सा इसमें डिफरेंट है, कौन सा सबसे आपको विषम दिख रहा है, ठीक ना। फेफड़ा, नाक, श्वास नली, यकृत। बढ़िया से पढ़िए, ये आपके बायोलॉजी के क्वेश्चन है और सभी मनुष्य के शरीर में होता है। अला हम लोग के शरीर में ऐसे ऐसे अंग है खुद हम लोग जानते नहीं हैं, ठीक ना। कोई अंग गड़बड़ा जाता है तो डॉक्टर के पास भगते हैं क्योंकि वो पढ़ा है भाई, आपके शरीर के विषय में पढ़ा है, ठीक ना।
चलिए देखिए इसमें कौन सा डिफरेंट आपको दिख रहा है, तो हम देख रहे हैं नोज, लंग्स, फेफड़ा, ठीक ना, एयर पाइप, श्वास नली, ये श्वास से संबंधित ये है तीनों का तीनों, और ये लीवर है भाई, पाचन क्रिया से संबंधित है ये, ठीक ना। तो ये इसको हम क्या कर सकते हैं, डिफरेंट कर सकते हैं। ये डिफरेंट है क्योंकि ये सांस से संबंधित है, श्वास से संबंधित है, ठीक ना, और ये आपके पाचन तंत्र से संबंधित है, इसलिए यह आपका डिफरेंट हुआ। D is the right answer हुआ। अगला प्रश्न देखिए, in the following question select the odd number pair from the given alternative. निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम संख्या को चुनिए। वही प्रश्न है, ये भी आपका उसी चैप्टर का है, वर्गीकरण का, लेकिन संख्या से संबंधित है। देखिए वर्गीकरण और आपका एनालॉजी जो बताते हैं बार बार, वर्गीकरण और सादृश्यता, ये दो ऐसे एक्सरसाइज है रीजनिंग में, वो अथाह है, क्योंकि उसका कोई अंत ही नहीं है और ना उसका कोई रूल रेगुलेशन है। प्रैक्टिस है बस, प्रैक्टिस आप ज़्यादा करते हैं तो उस तरह के प्रश्नों को लगा सकते हैं, प्रैक्टिस नहीं है तो कभी भी नहीं हल होगा आपसे, इसलिए प्रैक्टिस निश्चित रूप से करना चाहिए। आप देखिए इसमें ग्यारह का संबंध कर रहा है तेरह सौ इकतीस, इसका मतलब ये हुआ ग्यारह का क्यूब करते हैं तो तेरह सौ क्या आता है इकतीस, इसका क्यूब है ये, ठीक है। चार का घन करने पर, चार का तीन घात करिए चौसठ आ रहा है, चार का क्यूब करिए सिक्सटी फोर आ रहा है भाई। पांच का क्यूब करने पर एक सौ पच्चीस होता है, लेकिन यहां क्या दिया है पच्चीस दिया है, तो ये डिफरेंट है आपका। सात का क्यूब करिए थ्री फोर्टी थ्री आता है भाई, तीन सौ तिरालीस आता है। तो ये एक दूसरे से रिलेटेड है, बट यह जो है वर्ग दिया है, इसलिए यह आपका गलत हुआ, अर्थात इसी को पूछ रहा है कौन सा डिफरेंट आपको दिख रहा है, तो ये आपका डिफरेंट हुआ, ठीक है, ये आपका सी उत्तर सही हुआ, ठीक ना, सी आंसर सही है। चलिए अगला देखें आप चालीस number. In the following question select the odd letters from the given alternative. निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से विषम अक्षरों को चुनिए। वैसा ही प्रश्न है, लेकिन थ्री, ट्वेंटी फोर और ये सॉरी ट्वेंटी टू भी बाईस पर होता है और ये चौबीस पर होता है, ठीक है, माइनस वन प्लस टू, ठीक है, ये पहला ऑप्शन सोल्यूशन हमने किया। क्यू पी आर ये बी ऑप्शन है, सत्रह सत्रह है, सेवनटीन है, सोलह है, अठारह है, माइनस वन प्लस टू, इसका मतलब दोनों फॉलो किया, ये रीजन चल रहा है, लग रहा है। सी वाले को यहां चेक करते हैं भाई, ग्यारह दस बारह, ठीक है, माइनस वन प्लस टू, ये भी भाई सही आ रहा है। G seven F six nine, ध्यान दीजिए माइनस वन प्लस तीन करने पर आ रहा है, इसका अर्थ ये हुआ कि डी आपका डिफरेंट है। बाकी सभी में जो तीन ऑप्शन हम लोग ए बी सी देख रहे हैं उसमें सेम रीजन चल रहा है, सेम पैटर्न पर बनाया गया है, लेकिन आपका डी में क्या देख रहे हैं, माइनस वन और प्लस तीन हो जा रहा है, इसलिए यह आपका डिफरेंट हुआ। तो अल्फ़ाबेट से संबंधित प्रश्न आते हैं तो आसान है, क्योंकि कोड उसका जानते हैं तो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। बट वही चीज़ यदि बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री या अन्य कोई लॉजिक से प्रश्न बना करके देता है तो बड़ा गंभीर समस्या रहती है, क्योंकि प्रैक्टिस न होने के कारण ऐसे प्रश्नों को आदमी छोड़ भी देता है, ठीक ना। छोड़ना पड़ता है, नहीं तो गड़बड़ कर सकता है। जितना आसान देखने में है, इसीलिए कहा जाता है कि देखन में छोटा लगे घाव करे गंभीर, ठीक ना। हथौड़ा जो है देखने में बड़ा छोटा लगता है, लेकिन मारता है कि है बड़े से बड़े चीज़ों को निचोड़ करके, पटक करके, फाड़ करके तोड़ देता है, ठीक ना। तो घाव बहुत गंभीर करता है। वही हाल है प्रश्नों में भी, ठीक ना। तो ये लॉजिक जो बनाया गया है वह बड़ा बेहतरीन शब्द का कलेक्शन करके बनाते हैं लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। इकतालीस नंबर, ये आप देखिए वेन डायग्राम से संबंधित प्रश्न है। वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। भाई अभिनेता, निर्देशक, पुरुष, ठीक है, C option is the right answer, क्योंकि भाई कुछ अभिनेता पुरुष भी हो सकते हैं, निर्देशक भी हो सकते हैं। ये पुरुष हो गए, ये निर्देशक हो गए, तो C is the right answer, C correct बैठ रहा है, सी उत्तर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनिए। मदिरा, मध्य निर्माणशाला, बहुत बढ़िया प्रश्न है भाई, और ये देखिए कितनी कमाल की बात है, ठीक है। मदिरा का बनने के स्थान को मध्य निर्माणशाला बोला जाता है, ठीक ना। सिक्का का निर्माण कहाँ किया जाता है, सिक्का कहाँ छापा जाता है, कहाँ बनाया जाता है, तो आप पढ़े होंगे टकसाल में, ठीक है। जीके का प्रश्न है ये। कहाँ बनता है भैया? टकसाल में, मिंट में बनता है, ठीक ना। इसे याद रखे रहिए, ये प्रश्न मैक्सिमम पूछे जाते हैं, ठीक ना, इस तरह के। चलिए अगला प्रश्न देखिए, ये रहा अगला प्रश्न। निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए जिस रीजन पर यह बना है। बहुत सिंपल है, चार का क्यूब करिए चौसठ आता है, चार का क्यूब चौसठ, छह का क्यूब करिए दो सौ सोलह हो जाएगा, दो सौ सोलह होगा। तो ए आंसर इसका सही है, क्योंकि सिक्स का क्यूब करने पर टू हंड्रेड सिक्सटीन आता है। फोर्टी फोर नंबर देखिए, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षरों का चुनाव करिए। चुनना है आपको, जो रीजन इन दोनों में है वही रीजन लगा करके इसका मान निकालना है आपको, ठीक है। B D E H, B D E H, आइए देखते हैं क्या रीजन है, क्या कलेक्शन है इसमें। देखिए ये दो पर है, ये चार पर, ये पांच पर, ये आठ पर, ठीक ना। तीन जोड़ दिया, चार जोड़ा, ध्यान रखिएगा। अब इसी तरह से इसका बताना है, पी एक्स सोलह चौबीस, ठीक है, कितना जोड़ेंगे? तीन, तीन जब प्लस किया जाएगा तो कितना होगा भाई? सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस पर क्या पड़ता है तो एस, एस से बी और डी ऑप्शन दिया है। चार जोड़िए, चौबीस में चार जोड़ेंगे तो अट्ठाईस होता है, अट्ठाईस तो लेटर होते नहीं है, तो रिवर्स हो जाता है, मैंने एक ही तरफ चला जाता है, छब्बीस हो जाएगा दो जोड़ने पर, तो दो और जोड़ना है अर्थात बी आ जाएगा लास्ट में आपका, ठीक ना। तो ये रीजन हुआ। तो आंसर इसका क्या आ रहा है भाई? ए सभी, ये है B is the right answer, B उत्तर इसका सही है, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्दों के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। ये एक शब्द दिया है, इस शब्द से कौन सा ऐसा चार ऑप्शनों में से दिख रहा है आपको जो नहीं बनाया जा सकता है, ठीक ना। आपको चुनाव करना है, ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो उन दिए गए अक्षर, दिए गए शब्द से जो लेटर इसके अंदर यूज किए गए हैं उन लेटर में से कौन सा ऐसा लेटर डिफरेंट है, वही आपको पहचान करना है इन चारों ऑप्शनों में से, क्योंकि नहीं बनाया जा सकता है। यदि इनमें दिए गए लेटरों का प्रयोग करके बनाया गया तो, तो बनाया जा सकता है, कौन सा नहीं बनाया जा सकता है, ठीक ना। तो हम ध्यान से देखते हैं भाई, इसमें हम देख रहे हैं आर, आर है, ओ भी है, एस भी है, ई भी है, ठीक ना, ये तो बन जा रहा है भाई। टी आर ये भी बन रहा है, टी आर ए डी भी है, ई भी है, है कि नहीं, तो ये भी बन जा रहा है। एस, एस है इसमें, टी भी है, टी भी है उधर, आर भी है, आर है, ए भी है, ए, ये पी नहीं है, पी इसमें नहीं है भाई, क्या नहीं है, पी नहीं है। ये पी इसमें लेट जो शब्द दिया है उसमें पी लेटर नहीं है, इसलिए यह शब्द, इस शब्द से जो लेटर हैं, जो यूज किए गए हैं लेटर हैं, उससे यह नहीं शब्द बनाया जा सकता है, बाकी सभी बन जा रहे हैं। एस है उसमें, ए भी है, एन भी है, डी भी है, तो ये भी बन जा रहा है। बस यही एक ऑप्शन सी है जिसमें पी लेटर डिफरेंट है, जिसके कारण यह नहीं बनाया जा सकता है। अगला देखिए, यदि उत्तर पूर्व को पूर्व कहा जाता है भाई, चलिए इसका डायग्राम हम बनाते हैं तब प्रश्न को पढ़ते हैं। अपने राइट साइड में ईस्ट ले लीजिएगा, हमेशा इसे याद रखिए, ये मानक है, स्टैंडर्ड है किसी भी प्रश्न को सॉल्व करने के लिए। और आपके बाएं हाथ की तरफ वेस्ट होता है, सर की तरफ नॉर्थ है, नीचे है साउथ, इसे हम बोलते हैं नॉर्थ ईस्ट, इसे बोला जाता है साउथ वेस्ट, इसे हम बोलते हैं साउथ ईस्ट और इसे बोलते हैं नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। ये मानक है, ये स्टैंडर्ड है। प्रश्न में अब जो कह रहा है उसके अकॉर्डिंग चलिए। उत्तर पूर्व को पूर्व कहा जाए, उत्तर पूर्व को, उत्तर पूर्व को पूर्व कहा जाए, मैंने ये यहां पर खिसका दिया भाई, ठीक ना, यहां पर कह रहा है ईस्ट हो जाए, ये यहां चला गया, तो फिर ये यहां आ जाएगा भाई, नॉर्थ ईस्ट होगा यहां, ये यहां चला जाएगा, नॉर्थ यहां हो जाएगा, ठीक है। और यहां पर क्या हो जाएगा, वेस्ट के जगह पर हो जाएगा नॉर्थ वेस्ट, फिर ये वेस्ट यहाँ हो जाएगा, साउथ के जगह पर साउथ वेस्ट होगा, इसके जगह पर साउथ हो जाएगा और इसके जगह पर साउथ ईस्ट होगा। ये डायग्राम हो जाएगा। ऐसे इंटरचेंज करने के लिए प्रश्न में कह रहा है। क्या पूछा है, दक्षिण को क्या कहा जाएगा, दक्षिण को क्या कहा जा रहा है, साउथ वेस्ट, दक्षिण और पश्चिम कहा जा रहा है, दक्षिण और पश्चिम ये है, तो B is the right answer, B उत्तर सही है। एक ही प्रश्न से बाकी माने प्रश्न को थोड़े से ही पढ़ करके आप लगा सकते हैं इस तरह के प्रश्नों को, ठीक ना। जैसे वो मूव किया है वैसे आप इसको मूव करते जाइए, आसानी से आंसर निकल जाता है, ठीक ना। ज्यादा सोचने वाला प्रश्न नहीं है। अगला प्रश्न देखें आप, 47 नंबर, 47 नंबर प्रश्न आ गया।
एक विशेष कूट भाषा में जी ओ टी को एच क्यू डब्ल्यू लिखा जाता है भाई। इस कोड भाषा में एच ई एन को किस प्रकार लिखा जाएगा? ये कोडिंग डिकोडिंग का प्रश्न है। किसका है भाई? कोडिंग और डिकोडिंग का प्रश्न है। देखिए इसमें क्या रीजन है, देखते हैं। जी ओ टी जी सेवन ओ पंद्रह T twenty H Q W आठ सत्रह तेईस सात और एक आठ होता है भाई, ठीक है। पंद्रह दो सत्रह बीस और तीन तेईस, one plus two plus three ऐसे जोड़ करके और कोड दिया गया है। चलिए हम जिसका आंसर निकालना है उसमें भी जोड़ते हैं भाई। एच ई एन ये आठ पर है, ये पाँच पर है, ये चौदह पर है। इसमें एक जोड़ना है, इसमें दो जोड़ना है और इसमें तीन जोड़ना है। आइए जोड़ करके देखते हैं क्या आता है। नाइन होगा, सेवन होगा, सत्रह होगा। इस पर पड़ेगा आई, इस पर पड़ेगा जी और इस पर पड़ेगा क्यू, ठीक है। आई जी क्यू फर्स्ट ऑप्शन ही आपका सही दिख रहा है, प्रथम आंसर आपका सही है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग कोडिंग डिकोडिंग का प्रश्न बहुत सरल रहता है, ठीक ना। ये सभी y group के हैं, टाइम के अकॉर्डिंग प्रश्न बनाए जाते हैं, ठीक ना। अगले पर आते हैं अड़तालीस नंबर प्रश्न। जब भी देखिए प्रश्न बनाए जाते हैं y group का, वह टाइम मैनेजमेंट से बनाया जाता है। ऐसा नहीं है कि ला करके बहुत बड़ा प्रश्न भर दीजिए जिससे कि बच्चा कर ही नहीं पाए। सिलेक्शन से दूर तो रखने के लिए ही पेपर बनाया जाता है, बट ऐसा पेपर बनाया जाता है जिसमें जो पढ़ा लिखा रहेगा अच्छे तरीके से, स्पीड जिसका मेंटेन होगा, वह निश्चित रूप से परीक्षा को निकाल सकता है। ऐसा पेपर बनाया जाता है, ठीक ना। एक बैलेंस पेपर होता है, डिसबैलेंस पेपर नहीं होता है, ठीक ना। ये देखिए पी क्यू से लंबा है, क्यू आर से छोटा है, एस पी से लंबा है परंतु आर से छोटा है। सबसे छोटा कौन है? हम देखिए ग्रेटर देन लेस देन करके नहीं समझाएंगे। जो जितना लंबा है उसको यार लंबाई उसकी बढ़ा दीजिए, हाइट बढ़ा करके, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि जब भी हाइट दिखती है तो हम तुरंत पहचान लेते हैं ये बड़ा है। ग्रेटर देन लेस देन में कंफ्यूजिंग हो जाती है बच्चों को, ठीक ना, लॉजिक लगाना पड़ता है, ठीक ना। तो हम ग्रेटर देन लेस देन का प्रयोग नहीं करेंगे। देखिए कैसे बताते हैं आपको। पी क्यू से लंबा है, पी पी किससे लंबा है भाई? पी लंबा है क्यू से, ऐसे बना लीजिए, इससे लंबा हुआ। क्यू आर से छोटा है और क्यू आर से छोटा है, क्यू आर से छोटा है। एस पी से लंबा है और एस पी से भी लंबा है, परंतु आर से छोटा है, इसका मतलब आर सबसे बड़ा हुआ। सबसे छोटा कौन है? सबसे छोटा भैया क्यू दिख रहा है और सबसे लंबा आर हो जाएगा। देखिए कितना आसानी से बन गया। इस तरीके से प्रश्न को हल करना है, ठीक ना। क्वेश्चन को पढ़िए और हाइट को बढ़ाते जाइए, आंसर निकल जाएगा। ग्रेटर देन और लेस देन का प्रयोग कतई ना करिए। तो आंसर आपका, आंसर इसमें आ रहा है भाई, कौन सा है इसमें? क्यू, ये आंसर सही है, ठीक है। उनचास नंबर प्रश्न देखिए, ये आपका पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग का है, ठीक ना। ये दिखाते हैं, देखिए यदि ये चतुर्थ पार्ट है, एक चौथाई भाग में यह फिगर बना है, यदि आप ओपन करेंगे इसको इधर लाएंगे तो ऐसे जाएगा, ध्यान रखिएगा ऐसे जाएगा। और ये जब ऐसे करेंगे तो ये नीचे की तरफ भी बनेगा ऐसे, ठीक ना, ऐसे नीचे की तरफ भी बन जाएगा। तो देख सकते हैं आंसर इसका कौन सा आ रहा है भाई, आंसर इसका देख लीजिए ए आ रहा है, देख लीजिए कैसे बना है, ठीक ना। वहां कटिंग किया गया है, जब पलटेंगे नीचे की तरफ लाएंगे तो वैसे आकृति नीचे भी आ जाएगा, तो ए में ही दिख रहा है और कहीं नहीं दिख रहा है, ठीक है। लास्ट प्रश्न है, हाँ अंतिम प्रश्न है, और ये अंतिम प्रश्न पचास नंबर ये रहा। प्रश्न आकृतियों में दिखाए अनुसार कागज को मोड़कर काटने तथा खोलने के बाद वह किस उत्तर आकृति जैसा दिखाई देगा, ठीक है। अब देखिए ये भी चतुर्थ भाग है, एक और भी समझा देते हैं तरीका। इसमें बिंदी दी गई है और एक चौथाई में बना है, जब खोलेंगे तो चार चौथाई में यह फिगर जाएगा, मैंने पूरे भाग में चला जाएगा, चार भाग में जाएगा, एक चौथाई है ना ये, तो चार गुणे तीन करेंगे तो बारह होना चाहिए। अब देखिए तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह इसमें भी आ रहा है, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह इसमें भी आ रहा है, तीन तीन छः इसमें बारह नहीं है, तीन तीन छः चार दस ही है, तो ये आंसर और ये आंसर तो हो ही नहीं सकता है। सी और डी में आपको अब देख लेना है कि कौन सा उत्तर आएगा, ठीक ना। तो अब आपको ध्यान देना ये चीज है कि देखिए एक बिंदु सर्कल के सरकमफ्रेंस पर दिख रहा है, माने परिधि के पास दिखाई दे रहा है, अर्थात चारों तरफ बनेगा ये, ये बिंदु चारों तरफ होगा, एक दो तीन चार, यही दिख रहा है, ध्यान से देख लीजिए।
देख रहे हैं ना, ये परिधि के पास में बना हुआ है, ये बना है, ठीक है। तो यह भाग जब ओपन करेंगे तो यहाँ दिखेगा, यहाँ दिखेगा, यहाँ दिखेगा, यहाँ दिखेगा, इसमें नहीं दिख रहा है, इसमें उल्टा दिख रहा है, दो बिंदु, जबकि दो बिंदु दो दूनी चार दूनी आठ ये ऐसे बनेंगे, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सॉरी दो दो चार दो छः दो आठ अंदर बनेगा, सेंटर की तरफ बनेगा, सेंटर के पास रहेगा, वो वृत्त के केंद्र के पास होगा, और बाकी सरकमफ्रेंस पर जाएंगे, परिधि पर जाएंगे। इसलिए answer C is the right answer, ठीक ना, सी उत्तर आपका सही हुआ। इस तरीके से हम लोग 50 प्रश्नों का प्रैक्टिस किए, ठीक ना। ये y group का आपका थर्ड प्रैक्टिस था, ठीक है। और इसी तरीके से कंटिन्यू आपकी क्लास अभी चलती रहेगी और नेक्स्ट डे आपका एक्स ग्रुप का होगा, ठीक ना। इसके बाद नेवी एसएसआर इंफॉर्मेशन आपको बता दिया जाए, बार बार बता रहे हैं भाई, नेवी एसएसआर, इसके बाद नेवी एमआर, ये दो के प्रैक्टिस बैच स्टार्ट जल्दी होने वाले हैं। और फिर इंडियन कोस्ट गार्ड का भी प्रैक्टिस बैच बहुत।